यदि वो वाल्मीकि संत रविदास को मानते हैं और अंबेडकर को, पेरियार को, सावित्रीबाई फूले को, ये लोगों की बीवी बाल बच्चा थोड़ी वहां बैठेगा। PAPPU YADAV की माँ बहन थोड़ी जाएगी वहां बैठने। पप्पू राम, पप्पू पासवान, पप्पू नुनिया, पप्पू चंद्रवंशी, पप्पू कहार, पप्पू शाह, पप्पू चौधरी, पप्पू कलवार, पप्पू डोम, पप्पू मुसहर, पप्पू निषाद, पप्पू केवट। गरीबी का सबसे बड़ा कारण है भाग्य, किस्मत, भगवान। चमत्कार करना हो तो बाढ़ से मुक्ति दिला दो बिहार को, तो बिहार जो सबसे ज्यादा गरीब है उसको बचा दो, बंद पड़े फैक्ट्री को करा दो। और चमत्कार करना हो तो दलाल, माफिया, अपराधी और भ्रष्टाचारी का जो नेक्सस है उसको मिटा दो। जब 46 लाख कोरोना में मर रहे थे तो तुम कहाँ थे? तब तुम्हारी फट क्यों रही थी? तुम चमत्कार क्यों नहीं कर दिया?
नमस्कार, आप देख रहे हैं National Dastak और मैं हूं आपके साथ अमन। एक तरफ महागठबंधन के मंत्री धीरेन्द्र शास्त्री को रोकने को लेकर के एयरपोर्ट पे ही तैनात रहेंगे और दूसरी तरफ बिहार सरकार जो डिसाइड किया है, मतलब नीतीश सरकार, वह हाई सिक्योरिटी देंगे। इस मुद्दे पे ए, ए, हमारे साथ जाप के राष्ट्रीय अध्यक्ष PAPPU YADAV हैं, इन पर भी एफआईआर कल मुजफ्फरपुर में हो चुका है। तो इस तरह एक तरफ विरोध, एक तरफ सरकार संरक्षण दे रही है, सर कैसे देख रहे हैं इसको?
यार अतिथि देवो भव। बिहार अतिथियों को भगवान के रूप में देखते हैं। जिनको जो मानना होता है, जिन विचारों, हर तरह के लोगों को हर तरह के विचारों के साथ मानना, चलना, जीने का अधिकार है। भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ जीने की, रहने की, खाने की, स्वतंत्र विचारों की अभिव्यक्ति की आज़ादी है। संविधान हमको हर तरह के लिंग, भाषा, क्षेत्र, जाति, धर्म पर जीने का राइट देता है। बात रही कोनो बाबा या किसके, मैं दो तीन बात हमेशा बार बार कहता हूँ। विज्ञान और अध्यात्म में कोई चमत्कार नाम की चीज़ मैंने दुनिया में नहीं पढ़ी, ना किसी गीता में, ना कुरान में, ना बाइबिल में, ना कहीं ना पढ़ा। अब भगवान का जो आकर्षण है वो, अब भगवान की जो कथा है वो बिल्कुल डिफरेंट है। लेकिन प्रेजेंट में जब हम वर्ल्ड को विज्ञान के रूप में देखते हैं, अब भगवान को तो किसी ने देखा नहीं, सुना नहीं, समझा नहीं। जिससे डर हुआ उसको भी लोगों ने भगवान मान लिया। सांप की भी पूजा होने लगी, छिपकली, गाय, गोरू, गंगा, मतलब दुनिया में जाए जो मन में आया सो पूजा लोगों ने किया, और जिससे आवश्यकता हुआ उसको भी भगवान मान लिया। भगवान का कोई कॉन्सेप्ट विवेक, अब जब होमोसेपियन और सेपियन के बाद हम दुनिया में आए तो हमारे पास ना लिपि था, ना वर्ण था, ना अक्षर था, ना किसी भी तरह के समावेशी विचार थे। हम मूलवासी आदिवासी थे। और तब से लेकर के आज तक ज्यों मनुष्य को जिस तरीके से जिन परिस्थितियों से गुजरना पड़ा, उस परिस्थितियों के मूल्यांकन के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार लोगों ने हर चीज़ों की आविष्कार कर लिया। रात्रि में डर था तो सूरज की प्रकाश की उम्मीद हुई तो भगवान मान लिया। अग्नि से जानवरों का जलना हुआ, रात्रि में अग्नि का प्रकाश हुआ तो लोगों ने दुश्मन का दुश्मन दोस्त को अपना भगवान मान लिया, तो अग्नि को प्रथम सर्वशक्तिमान के रूप में लोगों ने भगवान मान लिया। अब एक तरफ कृष्ण को भी लोग मान लेते हैं, एक तरफ नाग पंचमी भी कर लेते हैं, जबकि कृष्ण ने नाग का वध किया था। दुनिया में जितने भी कोई इष्ट आए, भगवान आए, जितना मैं जानता हूँ जिनको वो गॉड के रूप में, जैसे शिव ने भी जब आए प्रथम ऋषि भगवान के रूप में, जब एक परिवार का निर्माण हुआ, वसुधैव कुटुंबकम की बात आई, सर्वधर्म समभाव का, तो मैं सिर्फ इतना आपसे कहना चाहूँगा कि उन्होंने भी अंधविश्वास जैसी चीज़, आडंबर, कर्मकांड जैसी चीज़ों को तवज्जो नहीं दी, और वो वेद में भी लिखा हुआ। उसमें शिव की तीसरी पत्नी ने तो अपने पिता के अज्ञानता के कारण और शिव का अपमान किया था, उन्होंने आहुति भी दे दी। तो हम तो वेद ने जो वेद पढ़ते हैं उनसे पूछिए, शिव ने मानव निर्माण की भूमिका निभाई, साधना दिया, तांत्रिक साधना दी, संगीत दिया, आयुर्वेद दिया, अथर्ववेद दिया, कौशिकी दिया, तांडव दिया। कौशिकी महिलाओं के लिए, तांडव पुरुष के लिए। शिव के साढ़े छः हजार वर्ष बाद विज्ञान के और नासा के मुताबिक महाभारत का काल आया। रामायण के काल में अभी बहुत सारी विसंगतियां हैं, लेकिन महाभारत का काल आया। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उसमें भगवान का क्या कॉन्सेप्ट है। जितना मैं सदन में सात बार एमपी एमएलए रहा या देखा या सुना या वर्ल्ड को जितना जानता हूँ, जिस किसी को मैं देख रहा हूँ, बुद्ध को देखा, नानक को जाना, गुरु गोविंद को जाना, रामकृष्ण परमहंस को जाने, वाल्मीकि को जाने, संत रविदास को जाने, आचार्य श्री राम को जाने, आप दुनिया के जिसको भी उठा करके देख लीजिए, आप जिसको भी देखिएगा तो आपको सबके बारे में पता ये चलेगा कि सभी लोगों ने इस दुनिया में जो भी लोग मनुष्य से ऊपर, जिसको हम महामानव, महापुरुष जो भी आप कहना चाहते हो, उससे जो ऊपर आए उन्होंने किसी भी तरह का चमत्कार नहीं दिखाया।
हम्म।
आनंद मूर्ति जी भी वैज्ञानिक आध्यात्मिक रूप से आनंद मार्ग के गुरु आए। इस तरह से जितने धरती पर आप उठा के देखोगे, उन्होंने कर्म को प्रधानता दी है, कार्यों को प्रधानता, कर्तव्यों के पथ पर चलने को दृष्टि को सबसे सर्वोत्तम माना है। और सत्य कर्म को लोगों ने अपने मन मतलब उसको संपूर्ण रूप से विश्वास के साथ खड़े हुए हैं। अब आस्था की चीज़ें हैं, मानो तो देव ना तो पत्थर, लोग मानते रहते हैं। अब उसको लोगों के मानने पर हम आलोचना नहीं कर सकते।
आप पर्चा खुलवाएंगे?
हमको तो समझे में नहीं आता, पहले तो सुनो। हम जिस संत को जानते हैं उसको विवेकानंद है,
हम्म।
रामकृष्ण परमहंस है। हमारे बिहार में यदि मैं कहूँगा तो मैं महावीर को जानता हूँ, मैं बुद्ध को जानता हूँ, मैं कर्ण को जानता हूँ, गुरु गोविंद को जानता हूँ, मैं बिहारी हूँ, सीता को, आप जितने को वाल्मीकि को जानता हूँ, विश्वामित्र को जानता हूँ, या आर्यभट्ट से लेके सुन से लेके चाणक्य के सहस्त्रार्थ में यदि किसी ने हराया तो मेरी धरती ने हराया। हम दुनिया को बदले हैं हम तो हम पीसी सरकार को देखने तो जा नहीं रहे हैं, वो भी चमत्कार करता रहता है, खेत हाथ की सफाई करता रहता है। उसके पहले भी झोपड़मंडी के बाबा थे,
हम्म।
वो भी चमत्कार करते रहते थे, कुछ न कुछ, कुछ न कुछ। अब हम मानते हैं संत के रूप में जो शिरडी के साईं बाबा हैं,
हम्म।
हम अपने यहाँ महर्षि जी को, क्रांति किसी बुरा विचारों के खिलाफ लड़ने वाले परशुराम जी को,
हम्म।
लोरी को, सलहेश को, सावित्रीबाई फुले को, जिन्होंने एक जीवन निर्माण की एजुकेशन की शुरुआत की, महात्मा ज्योतिबा फुले को, रामास्वामी पेरियार को, ऐसे लोग जिसने बदलाव किया है।
अब जो लाइजनर है बाबा, अब जिससे बहुत सारे संत, तो बहुत सारे लोग 2014 में बाबा बन के लाइजनर का काम किया, पेट्रोल काम, डीजल काम, फला काम, फला काम, फला काम, फला काम, फला काम, फला काम, बीजेपी ले आया। ये लाइजनर सब है, दलाल नहीं होता है। बाबा लोग कपड़ा पहन के दलाली करता है, दलाल लोग करते हैं।
हम्म।
अब अब आसाराम को बलात्कार में बारह बलात्कार केस में सजा हो गया, तो उसको भी बाबा, उसके लिए भी लोग मार्केटिंग करते थे, नाचते थे। राम रहीम को निकालते हैं जेल से, मर्डरर है, नागपाल मर्डरर है, मुंह में लिपस्टिक लगा लो बीबी खुश हो जाएगी, ये से लगा लो आकर्षण हो जाएगा, काजल लगा लो ये हो जाएगा, पीला कपड़ा पहन लो आकर्षण, अब लो भभूत लगा लो। अब हमको ही भूत भभूत के फेर में तो भारत है नहीं। तो अब ऐसे लोग जो इस धरती पर आए, कुछ बाबा लाइजनिंग करने का काम शुरू से करता रहा। अब चंद्रा स्वामी वो कोनो बाबा थे, अब चंद्रो स्वामी को लोग बाबा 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 बाबा, तो आसाराम के मंच पर नेते लोग ना मार्केटिंग करता है इन लोगों की। अब पैसे वाले लोग, पूंजीपति लोग मार्केटिंग करता है, जाके पैर छूता है, ताकतवर लोग जाके पैर छूता है। तो दुनिया को आम आदमी कमज़ोर और गरीब को लगता है अरे बाप यही सब कुछ है, और फिर उसी को फॉलो करने लगता है ये कंट्री। भाई गरीबी भूख इतना ज़्यादा है, मिडिल क्लास छः हज़ार रुपया पर कैपिटा इनकम नाइन्टी टू प्रतिशत लोगों का। अब पचासी करोड़ लोगों को मोदी कहता है कि हम दस किलो अनाज, हमरे बिल्ली हम ही से मियो, हमरे पैसा, हमरा टैक्स, हम ही को कहता है पचासी करोड़ लोगों को दस किलो अनाज देते हैं तब खाते हैं। तो ऐसे गरीबी और अशिक्षित कंट्री में आप अदर कंट्री में इस ऐसी चीज़ों को मान्यता क्यों नहीं है?
हम्म। हम्म।
वर्ल्ड में ऐसे चमत्कारों को, ऐसे बाबाओं को मान्यता क्यों नहीं है? अब तब भी मार्केटिंग भी 2014 में भी मार्केटिंग भी दो चार ठो बाबा को, ये दस हज़ार करोड़ बाबा सबका नहीं समझे, माल उन लोगों को मिल गया, अब सबका नाम क्या लेना है अपना। अब जो लोग इस तरह की बात करते हैं, पैखाना पर यदि आप पत्थर फेंकिएगा तो गंदगी तो हम ही पर पड़ेगा।
हम्म।
अब गोबर पर काहे आप घी डाल रहे हैं, क्या जरूरत है? विरोध का कोई मीनिंग है? प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होने लगती है। ऐसे लोगों को मरने छोड़ देना चाहिए। अरे ऊंट, अरे बाप छोड़ दिए ना, कौन पे ऊंट बैठिएगा, ऊंट तो गधा से ऊंचे न होगा।
आपके ऊपर केस हो गया तो इसी मैटर में ना केस। हाँ।
बीजेपी वाला सब दो मुहिया सांप है।
बीजेपी वाला करवा रहा है।
हाँ, दो, दो मुहा, दो मुहा, बड़ों के बाप कनियों के बाप, चित भी मेरी पट भी मेरी, समझ गए।
हाँ। हम्म। हम्म।
अब देखिए, जब दुकान दौरी बंद हो जाता है बीजेपी और नेता लोगों का, तो ऐसे ही लोगों की गणेश परिक्रमा ही लोग करते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारा देश जो है कंप्लीट कृष्ण को, शिव को मानने वाले लोग हैं, बुद्ध को, कबीर को, ऐसे लोगों को जो अब हमारा देश तो कभी भभूत बाबा ऋषि को मानते थे,
हम्म। हम्म। हम्म।
हम ऋषि से गुरुकुल की बात करते थे। अब तो पैसे के बदौलत अभी एक वीरेंद्र धाम बना है मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, वहाँ तीन हिस्सा जमीन दे दिया हॉस्टल बनाने के लिए, वीरेंद्र धाम बना के।
हम्म, हम्म।
आ, ये वहाँ संविधान की बात नहीं करके हिंदू राष्ट्र हिंदू बात करता है, ये सनातनी हिंदू, इसको तो जेल में ठुसना चाहिए। जो हमारे देश के संविधान की बात ना करे उसको जेल में बंद करिए।
हम्म।
जो हमारे, हमारा कानून क्या है, हमारा कानून गीता, कुरान, बाइबिल हमारे जीने का माध्यम हो सकता है, एक सुंदर जीवन निर्माण किया जा सकता है। हमारे वे ऑफ लाइफ जो है, हमारा जो डिसिप्लिन है, सिस्टम है, हम जो जीते हैं, हमारी जो इकोनॉमी है, हमारी जो पॉलिसी है, हमारे जो राइट ऑफ एजुकेशन है, राइट ऑफ हेल्थ है, राइट ऑफ जस्टिस है, राइट ऑफ इकोनॉमी है, ये सब संविधान में हमें जीत देने दिया है ना, समझ रहे हैं।
हम्म।
और इस संविधान की बातें ये नहीं करेगा। हाँ, ये, ये मध्य प्रदेश में कौन धाम, उसका नाम नहीं लेना हमको, नहीं समझे।
बाबा सब
हम यह कह सकते हैं कि कोई लड़का बच्चा एक ठो जिसकी मार्केटिंग करवाया, कौन शास्त्री है, इसको लड़के न कहेंगे हो, बबुए ना बा, बाबा हे भगवान, ये सब लल बबुए न है।
हम्म। हम्म। धीरेन्द्र शास्त्री
आ, आ उसको फोटो लगा के बड़का ये लोग पहले नहीं कौन कौन का ब्रांडिंग करता था,
हाँ। प्रचार प्रसार।
तो इतना बड़का बड़का ब्रांडिंग पैसा कहाँ से आ रहा है? हाँ? आ, आ, जो चमत्कार करता है हम, हम उसको नमस्कार कर लेंगे। मेरा पांच ठो सवाल है। पहला सवाल है गरीबी को खत्म कर दो, अमीर बना दो।
हम्म। हम्म।
दूसरा सवाल है अस्पताल एजुकेशन हमारा फ्री कर दो और हमको पूर्ण कर दो।
हम्म।
तीसरा सवाल है कि बेरोजगारी हमारा देश से खत्म कर दो। चौथा सवाल है किसान को उद्योग का दर्जा दे दो। पांचवा सवाल है हर घर के आदमी को एक लाख रुपया महीने का इनकम करा दो। छठा सवाल है चाइना बॉर्डर से लेके बांग्लादेश अब पाकिस्तान पर जो खर्च होता है हमारा ज़्यादा पैसा, सब आर्मी बंदूक तोप को हटा दीजिए और आप चमत्कार से पाकिस्तान को फू कर दीजिए। हम चाहते हैं पाकिस्तान चमत्कार से मिट गया, फू चमत्कार पाकिस्तान फू, चाइना फू, समझे? भारत को नंबर वन कर दीजिए। अभी तो हम पाकिस्तान से भी नीचे चले गए, टू पॉइंट वन पर। फिर हमारा जो विदेशी एक्सचेंज डॉलर है वो पाकिस्तान से भी कम हो गया। पंद्रह दिनों से आप देखे, ये सब कोई करेगा? ये सब देखेगा। पुलवामा हुआ, कोई निकला नहीं, अब पुलवामा में जीत गया करा के। और उसके बाद ये नफरत पैदा करने के लिए क्या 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 नहीं किया, समझ रहे हैं? नफरत पैदा करने के लिए पहले लाया accidental prime minister Manmohan Singh ji पर दिखाया, फिर लाया नायक प्राइम मिनिस्टर अपना अपने मियाँ मिट्टू टिटी दो पैर ऊपर कर लेता, बोला कि क्या हुआ, तो बोला आकाश गिर रहा, हम ही टेक लेंगे। तो मोदी जी वही कर रहे, छप्पन इंच, छप्पन इंच सीना तो दर्जी ना नापेगा आपका, छप्पन इंच सीना खा करके आपका कहाँ जाएंगे गरीब लोग। तो ये तीसरा कर दिया कश्मीर फाइल, उससे भी नफरत नहीं पैदा हुआ, तो अब ले आया केरला, अब नहीं नहीं स्टोरी। ए दादा, अब बजरंग बली को, ये बजरंग बली कौन बनाया पता आपको? बलात्कारी विनय कटियार। चार दिन लड़की के साथ रेप करके उसने रखा था। कौन मिश्रा था? हम्म, अंशु मिश्रा, क्या नाम, प्रभास मिश्रा। उस मिश्रा जी को चार दिन रखा, बलात्कार किया, एमपी था, हम लोग हंगामा किए, आज तक कुछ नहीं हुआ। और बजरंग बली, भाइयों बजरंग बली पर वोट डाल देना। तो जब बजरंगे बली पर वोट ही मांग रहा है बजरंग दल पर, अब बजरंग बली का भगवानों का ये लोग बेइज्जत कर दिया है मोदी। अरे भगवान हनुमान जी को बेइज्जत कर दिए तो PAPPU YADAV, हम लोग तो देश में मर गए, अब तो माफी तो वही लोगों को मांगना चाहिए। बजरंग बली से बजरंग दल का क्या संबंध? अब मोदी जी को याद नहीं है, श्री राम सेना का इन्होंने लोगों ने गोवा में बंद किया था तो राम को कैद कर दिए, और अभी शिवसेना को बांट दिया तो क्या शिव जी को बांट दिए? ये दादा, एक को बार विकास की बात नहीं करता है लोग।
एक को दिन सब कुकर्म करके कर्नाटक में देख लिया, फिनिश्ड। अब इसका कोनो भाग भगवान अंधविश्वास पर केस है, जो आडंबर अंधविश्वास का काम करेगा उस पर केस है, समझ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और नीतीश कुमार जी उस केस के एक्ट के तहत इसको आप नहीं आने दीजिए,
हम्म। हम्म।
समझे।
हम्म।
तो, तो अंधविश्वास कर्मकांड को तो हम बढ़ावा नहीं देंगे, हमारा देश नहीं देता है बढ़ावा, हमारा संविधान भी नहीं, मेरा संत भी नहीं, मेरा भगवान भी नहीं, हम लोग इसके विरोधी हैं। तो इसको ऐसे समझिए, ये प्लांटेड है, पॉलिटिकल वेंडेटा एक बैकअप किया गया है 2024 के लिए।
हम्म।
जब ये लोग देख रहा कि अब अरे दादा सुनिए, अभी 2024 में एक ठो छोड़वा को लाया, अब छोड़ा नौड़ा ये सब अब देखिए, वो भी चॉकलेटिया छोड़ा है ये, समझ गए, अट्रैक्शन।
लैंड किया गया।
अब उसको लाया, मार्केटिंग किया, सब चैनल को पैसा देके उसकी मार्केटिंग करवा रहा है, सब न्यूज गायब।
हम्म।
देश का तीसरा सबसे बड़ा हिंसा हुआ है मणिपुर में, विधायक मारे गए, 100 से ऊपर मर गया, प्रधानमंत्री एक बार भी कॉन्डोलेंस भी नहीं और एक बार ट्वीट भी नहीं, एक बार भी आलोचना नहीं किया, फुर्सतें नहीं है उनको। तो हे देव भग, कौन बाबा किसको कहते हैं जो छोड़ा है, उसको हम चमत्कारी मान लेंगे, वो हिंसा को रोकवा दे।
शास्त्री धीरेन्द्र। भाजपा के कई नेता कह रहे हैं, सुनिए ना सर, पहले एगो मेरा सवाल लीजिए ना।
अरे सुनिए
भाजपा के कई नेता कह रहे हैं किसी का मजाल नहीं है कि उनको आने से रोक दे।
भैया, के रोकने के लिए कह रहा है, के नहीं भाजपा भैया हम आप सबका ठिका नहीं ना, PAPPU YADAV ले लिया, काहे का गाली गलौज है रोकना, जिसको जो मन हो करो अपनी विचार।
तेज प्रताप। हम्म,
देखिए, जिसको जो ला रहा है पैसा वाला सब
हम्म,
मार्केटिंग करके, हम उनसे एक हाथ जोड़ के आग्रह करेंगे, जितना पीएम सीएम है, उसकी बीबी, उसकी बेटी, उसकी बहन, उसका पुतोह, उसका पर पुतोह, उसकी मामी, चाची, नानी, काकी, और जितना टाटा बिरला गोयनका अंबानी की बेटी बीबी है, और जितना हीरोइन सब है, और जितना पैसा वाला ला रहा है उसको, उसकी बेटी बीबी को 10 किलोमीटर कलश में पैदल चलवाइए।
हम्म, हाँ, हाँ।
जो लोग ला रहा है। एक भी दलित गरीब पिछड़ों की, अति पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा की बेटी कलश माथे पर लेकर के गरीब की बेटी को नहीं चलने देंगे। हम अपील करते हैं कि कोई अंबेडकरवादी सोच, बुद्धवादी, महावीरवादी सोच के लोग अपनी बीबी बेटी को इनके सामने माथा पर भारी कलश लेके नंगा पैर धूप में ना चलने दें, जब तक उन लोगों की बेटी बीबी ना चलती है।
पहला, और हम अपील करते हैं कि किसी कीमत पर वो ना जाएं। यदि वो वाल्मीकि संत रविदास को मानते हैं और अंबेडकर को, पेरियार को, सावित्रीबाई फूले को, कबीर को, बुद्ध को, महावीर को, कृष्ण को, उनको अवॉइड करना चाहिए। हम अपील करेंगे वहां ना जाए, मार्केटिंग में ना फंसे। ये लोगों की बीवी बाल बच्चा थोड़ी वहां बैठेगा नीचे में। PAPPU YADAV की मां बहन थोड़ी जाएगी वहां बैठने। पप्पू राम, पप्पू पासवान, पप्पू नुनिया, पप्पू चंद्रवंशी, पप्पू कहार, पप्पू शाह, पप्पू चौधरी, पप्पू कलवार, पप्पू डोम, पप्पू मुसर, पप्पू निषाद, पप्पू केवट, पप्पू कमार, पप्पू चमार। अब आप हमको बताइए ना, क्लास लेके भी गरीब ये लोग नहीं। गरीबी का सबसे बड़ा कारण है भाग्य, किस्मत, भगवान, और दूसरा नेता, सिस्टम। हम लोगों को भाग और किस्मत में फंसा दिया कि गरीबी तुम्हारे किस्मत में लिखल है और भगवान जो करता है वही सही है, जबकि भगवान ऐसा करता ही नहीं है। भगवान तो हमको अच्छा इंसान बना दिया है, तो हम कर्म करेंगे ना हो तो ऐसे चीज हम तो कर रहे हैं। चमत्कार करना हो तो बाढ़ से मुक्ति दिला दो बिहार को, चमत्कार करना हो तो मजदूरी का प्लान रुकवा दो, चमत्कार करना हो तो बिहार जो सबसे ज्यादा गरीब है उसको बचा दो, बंद पड़े फैक्ट्री को करा दो। और चमत्कार करना हो तो दलाल, माफिया, अपराधी और भ्रष्टाचारी का जो नेक्सस है उसको मिटा दो। हम दोनों हाथ जोड़ लेंगे। यदि तुम चमत्कार नहीं कर सकते हो, जहां पर शंकराचार्य का मठ फट रहा था वहां तुम नहीं जोड़ सकते हो, यदि तुम साइक्लोन को नहीं रोक सकते हो, कोरोना में 46 लाख लोग मर गए, तुम नहीं रोक पाए, पटना के बाढ़ में तुम खाना नहीं दे पाए, जब 46 लाख कोरोना में मर रहे थे तो तुम कहां थे? तब तुम्हारी फट क्यों रही थी? तुम चमत्कार क्यों नहीं कर दिया? तब दवाई क्यों के बगैर क्यों मरा? यह सवाल है। इसीलिए मैं हर उस विचारधारा के खिलाफ हूं जो यह कहता है कि बाभन वहां का, भूमिहार वहां का, राजपूत वहां का, जादव वहां का, ऐसे लोगों को बैन करिए, सुविधा से वंचित करिए। मध्यकालीन युग के बाद जाति और भगवान को स्थापित किया है विप्र ने। जाति आई कब? मध्यकालीन युग के बाद। बकवास करता रहता है। ऐसे लोगों को भी पार्टी बैन करे। जो लोग मस्जिद बंद कर दो, अब बजरंग दल से मस्जिद का मंदिर का क्या संबंध? इस बलात्कारी विचारधारा से। तो विनय कटियार को प्राइम मिनिस्टर बनाने दे। जब बजरंगे दल से वोट लेना है तो विनय कटियार को पीएम बना दो, पूर्णकालिक पीएम। ये अभी कर्नाटक का पीएम है, अर्धकालिक पीएम। सब धंधा कर लिया कर्नाटक में। अब ये प्लांटेड प्रोटेक्ट करता है ये। और गिरिराज टाइप के लोग सब दल में न हो, गिरिराज टाइप के लोग सब दल में न है। कोई रामायण को गरिया देगा, कोई कुरान को गरिया देगा, कोई ब्राह्मण को गरिया देगा। तो इन लोगों को चुनाव से वंचित करिए, रोकिए। मैं किसी जाति, धर्म और विचारों की स्वतंत्रता को पर गाली देने वालों के खिलाफ हूं। एक, मैं हर कीमत पर भगवान को चमत्कार, आदमी को भगवान बना के चमत्कारी बनाकर परोसना, मैं उसके सख्त खिलाफ हूं, क्योंकि वो गरीबों का सबसे बड़ा अपमान है और गरीबी है ही इन्हीं कारणों से। इसीलिए हम
नहीं मान
किसी भी कीमत पर सरकार से हमने मांग किया है कि आप ऐसे नहीं कीजिए। मेरा सरकार से बहुत क्लियर सवाल है और वो सवाल इस बात को लेके है, जब खालिस्तान की मांग अमृतपाल सिंह को गिरफ्तार हो सकता है तो भारत संविधान को अपमान करते हुए हिंदू राष्ट्र की मांग करने वाले शास्त्री क्यों नहीं? हम दुनिया को सुन का ज्ञान देने वाले बिहारी हैं, हम दुनिया को भगवान बुद्ध को ज्ञान देने वाले बिहारी हैं, हम दुनिया को भगवान महावीर की अहिंसा आधारित जैन धर्म देने वाले बिहारी हैं, हम दुनिया के गुरु गोविंद सिंह जी के सेवा भाव पर आधारित सिख धर्म देने वाले बिहारी हैं, हम शंकराचार्य को मात देने वाली माँ भारती की संतान बिहारी है, हम लव कुश को स्वाभिमान की सीख देने वाली माँ जानकी सीता की संतान बिहारी हैं। हमारे यहाँ ऐसे मूर्खता फैलाने फर्जी ढोंगी शास्त्री की कोई जरूरत नहीं है। हमें राजस्थान टाइप का वीरेंद्र धाम चाहिए, ना कि बागेश्वर धाम। हम सनातनी हिंदू हैं, वसुधैव कुटुंबकम को मानते हैं। हम किसी भी कीमत पर सरकार से मांग करते हैं कि सरकार जी, ये जो कौन शास्त्री है, नाम हम भूल गए, हाँ, यदि ऐसे लोगों को बढ़ावा दीजिएगा तो आर्यभट्ट का सम्मान नहीं होगा। ऐसे लोगों को बढ़ावा दीजिएगा तो नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सम्मान नहीं होगा। ऐसे लोगों को बढ़ावा दीजिएगा तो रेणु, राष्ट्रकवि दिनकर, विद्यापति कवि का सम्मान नहीं होगा। ऐसे लोगों को बढ़ावा दीजिएगा तो बाबू वीर कुंवर सिंह, शेरशाह सूरी, भगवान परशुराम का सम्मान नहीं होगा। इसीलिए हम चाहते हैं कि जिस कारणों से इतिहास, विज्ञान, अध्यात्म और सनातनी विचारों को और आर्थिक आज़ादी का सबसे बड़ा बिहार दुनिया में नंबर वन करने वाला को अंधविश्वास में ना धोखा जाए और इसको बैंड किया जाए और आम आदमी इसका बहिष्कार करे।
तो देखिए, जो तमाम बातें थी धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर के सब क्लियर कर दिए हैं PAPPU YADAV। साफ शब्दों में कह दिए हैं कि वैसे ढोंगी बाबाओं पे ना भरोसा करे जो आपको नीच पहुंचाए या फिर गलत बातों का संरक्षण दे। बहरहाल इन सारी बातों को लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है वो हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में दें। अगर आप वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। अमन, पटना, बिहार से।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।